iOS widgets and boot animation theme. आज के इस वीडियो में यही मैं आपको बताऊं कि दो ऐसा थीम है Xiaomi के ऑफिशियल स्टोर में जिससे आप अपने डिवाइस को आईफोन के जैसे लुक दे सकते हैं, जिसमें आपको स्टेटस बार भी आपको iOS के जैसा मिल जाता है, उसके बाद विडेज भी मिलेगा iOS के, कुछ सिमिलर रहेगा, पूरा पूरी नहीं रहेगा विडेज जो है, बाद बाकी चीज़ आपको टोटली सेम मिलेगा। यहाँ तक कि आपको बूट एनिमेशन भी जो होता है वो भी आपको एप्पल का ही देखने को मिलेगा, यानी कि iOS। फिलहाल जो मेरा डिवाइस ये है Redmi Note 8 और इसमें फुली सपोर्टेड है। अगर आपका कोई दूसरा डिवाइस है तो आप डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हैं कि आपका डिवाइस में अभी सपोर्टेड है या नहीं। तो सबसे पहला जो थीम है यहाँ पे देख सकते हैं, जी हाँ, इसमें दो थीम मैं आपको बताऊंगा। तो इसमें आपको क्या है कि कुछ इस तरह का आइकन देखने को मिलेगा और साथ में देखिए जो वीडियोज वगैरह मैं बोल रहा था कि कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पे अगर आप डबल क्लिक करते हैं तो इस तरह से ये चेंज होते रहता है, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं तीन चार आपको ऑप्शन मिलता है। सबसे अच्छी बात मेरे को यहाँ पे टाइमिंग, उसके बाद यहाँ पे डेट और वेदर, साथ में आपको जो बैटरी का जो वेटेज मिल जाता है जो काफ़ी ज़्यादा देखने में सही लगता है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको बैटरी का वेटेज किस तरह का देखने को मिलता है। बात किया जाए आइकन की तो आइकन आपको कुछ इस तरह का ही देखने को मिलेगा, ज़्यादा चेंजेस नहीं है। बैकग्राउंड में एक बारिश होने वाला एनिमेशन का वॉलपेपर है, लाइव वॉलपेपर जिसे आप बोल सकते हैं, और नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। और आपका जो कंट्रोल सेंटर है वो सिमिलर ही है, यानी कि जो आपका बाय डिफॉल्ट MIUI 12 का कंट्रोल सेंटर मिलता है वही, ज़्यादा चेंजेस उसमें नहीं है। अब बात किया जाए यहाँ पे लॉक स्क्रीन, तो लॉक स्क्रीन में भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का एनिमेशन देखने को मिलेगा। बात करें यहाँ पे बूट एनिमेशन, वो इसमें आपको नहीं मिलेगा, बट यहाँ पे लॉक स्क्रीन में आपको वीडियोज वगैरह देखने को मिलेगा जो आपको होम स्क्रीन में डबल क्लिक करने पर देखने को मिलता है। तो इस थीम में आपको यही चेंजेस देखने को मिलता है। अब बात करें कि क्या नाम है इस थीम का, तो आपको सिंपली आपको जो थीम स्टोर है वहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे टाइप कर देना है boats the rain V twelve, बस इतने आपको टाइप कर देना। और यहाँ पे देख सकते हैं डेवलपर, इसे आपको फॉलो करना है इस, और इस थीम को डाउनलोड कर लेना है। और दूसरा भी जो थीम है इन्हीं का है, इन्हीं के द्वारा बनाया गया है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ और उसमें आपको बूट एनिमेशन वगैरह भी देखने को मिलेगा। जैसे कि इस थीम का नाम है iOS 14.3 Pro X2। इसमें आपको क्या क्या चेंजेस मिलता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे अच्छी बात यहाँ पे आप मेरे को लॉक स्क्रीन और इसका जो बूट एनिमेशन है वो लगा, क्योंकि लॉक स्क्रीन बहुत ज़्यादा ही स्मूथ है। मैंने यहाँ पे ट्राई किया है, यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको एनिमेशन वगैरह देखने को मिलता है। और अगर आप पुल डाउन करते हैं कुछ इस तरह से तो देख सकते हैं iOS के जितना भी ऑप्शन थे वो सभी के सभी यहाँ पे देखने को मिलता है। खैर यहाँ पे कुछ चीज़ें जो वर्क नहीं कर रहा है, कुछ चीज़ें यहाँ पे वर्क कर रहा है, बात यही है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद बात किया जाए यहाँ पे आइकन, तो आइकन जो है टोटली आपको ऐसे के जैसे मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं। प्ले स्टोर अब ऐप स्टोर के जैसे हो गया, जो एप्पल का जो ऐप स्टोर होता है। उसके बाद गैलरी, उसके बाद गूगल के कुछ कुछ एप्लीकेशन में चेंजेस देखने को मिलेगा, जैसे हो गया मैप्स। साथ में आप अगर टूल्स में जाएंगे तो अधिकतर आपको एप्लीकेशन का आइकन आईफोन के आइकन का जैसे देखने को मिलेगा, जैसे एम आई रिमोट हो गया, कॉम्पोज हो गया, स्कैनर, रिकॉर्डर, ये सब चीज़ें आपको iOS के जैसे देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल आपको कुछ इस तरह का मिलता है। अगर आपका एम आई वाई इलेवन वाला नोटिफिकेशन है तो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। बात किया जाए यहाँ पे सेटिंग, तो सेटिंग में भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का चेंजेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप अबाउट फोन में आते हैं तो iOS 14 बताएगा और फिर से अगर क्लिक करते हैं अपडेट के लिए तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे भी आपको iOS के लोगो मिल जाएगा। बैक कर लेते हैं, बैक में भी देख सकते हैं कुछ इस तरह का एनिमेशन है। अब बात करते हैं कि जो बूट एनिमेशन है वो आपको आईफोन के जैसे मिलेगा या नहीं। जी हाँ, इसी थीम में आपको बूट एनिमेशन मिलेगा और यहाँ पे शुरू से ही कुछ एनिमेशन भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए आपको किस तरह का एक एनिमेशन देखने को मिलता है। तो जैसे कि मेरा डिवाइस है वो रिबूट हो चुका है और अभी आपको यहाँ पे एप्पल का जो बूट एनिमेशन होता है लोगो वो देखने को मिलेगा, जैसा कि आप अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो इस तरह का आपको बूट एनिमेशन देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कि आपको कैसे पता करना है कि आपका जो थीम है, आप जो भी थीम डाउनलोड किए है उसमें बूट एनिमेशन या एक्स्ट्रा कोई फीचर्स है या नहीं, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं इस थीम को, सॉरी मोबाइल को। उसके बाद आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, थीम स्टोर पर जाना है। कोई भी अगर आप थीम डाउनलोड कर लीजिए सपोज, उसके बाद आपको यहाँ पे माय पेज पे आना है। माय पेज पे आने के बाद सबसे मेन जो सेटिंग होता है वो आपको कस्टमाइज थीम जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे आपको सभी चीज़ें मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे lock screen style, status bar, icons pack, उसके बाद message, favourite tray, dial pad, boot animation, boot animation audio. तो आपको अगर जैसे आप बूट एनिमेशन में टैप करेंगे बूट एनिमेशन चेक करने के लिए, वहाँ पे अगर आप कोई भी थीम डाउनलोड करते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं iSO 14.3 Pro2x, तो इस तरह का आपको लिखा हुआ जाए कि इस थीम में आपको बूट एनिमेशन मिलता है। आप कोई तो और भी थीम अगर डाउनलोड करते हैं तो वो भी आपको बता देगा। तो इस तरह से आप खुद से भी चेकआउट कर सकते हैं कि आपका थीम में बूट एनिमेशन या एक्स्ट्रा कोई भी फीचर्स वगैरह सपोर्टेड है या नहीं। तो बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आगे और भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल को भी सेलेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। Thank you.